हेलो दोस्तों दोस्तों science by Galib sir में आपका बहुत बहुत स्वागत है। यहाँ पे हम लोग प्रेशर से रिलेटेड एक टॉपिक ऑलरेडी हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं। इस वीडियो में हम लोग सेकेंड लेक्चर को देखेंगे, जिसमें हम लोग प्रेशर से रिलेटेड कुछ और कॉन्सेप्ट को सीखेंगे। तो यहाँ पे हम लोग सीखने जा रहे हैं जो फ्लूइड का प्रेशर होता है वो क्या होता है, उसके बारे में हम लोग जानेंगे। मतलब लिक्विड का प्रेशर हम लोग यहाँ पे पढ़ेंगे। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कीजिएगा। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं प्रेशर इन लिक्विड, लिक्विड का प्रेशर क्या होता है। तो देखिए लिक्विड हो या गैस हो, दोनों को फ्लूइड बोलते हैं और फ्लूइड जो होता है वो प्रेशर एग्जर्ट करता है जहाँ पे वो रहता है। तो फ्लूइड मतलब लिक्विड या गैस जिस बर्तन में रहेगा, जिस कंटेनर में रहेगा, उसके वाल पर क्या करेगा, एक प्रेशर क्रिएट करेगा, एक फोर्स क्रिएट करेगा और उसी को हम लोग क्या बोलेंगे, फ्लूइड प्रेशर बोलेंगे या उसी को लिक्विड प्रेशर या गैसियस प्रेशर बोलेंगे। तो यहाँ पे हम लोग ऊपर वाला मतलब पहले वाले वीडियो में ऑलरेडी हम आपको बता चुके थे गैसियस प्रेशर के बारे में। यहाँ पे हम लोग जानेंगे दोस्तों लिक्विड प्रेशर के बारे में, ठीक है। किसी अगर कंटेनर में, वेसल में अगर लिक्विड है तो वो लिक्विड क्या करेगा, कंटेनर के वाल पर क्या करेगा, एक प्रेशर अप्लाई करेगा और उसी प्रेशर को हम लोग क्या बोलेंगे, लिक्विड का प्रेशर बोलेंगे, ठीक है। अब याद रखिएगा लिक्विड का प्रेशर हम लोग निकालेंगे कैसे, जैसे गैस का प्रेशर हम लोग निकाल लेते हैं फोर्स अपॉन एरिया, उसी तरह लिक्विड का प्रेशर निकालने का भी एक फार्मूला होता है। तो लिक्विड का प्रेशर जो निकाला जाता है उसका फार्मूला होता है P बराबर होता है रो जी एच। P बराबर क्या होता है, रो जी एच। रो का मतलब होता है डेंसिटी, जी का मतलब होता है एक्सेलेरेशन ड्यू टू ग्रेविटी जिसका वैल्यू फिक्स होता है 9.8, और एच का मतलब हो गया हाइट। मतलब जिस पॉइंट पे आप प्रेशर निकालना चाहते हैं उसका हाइट क्या है, यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट है। तो याद रखिएगा लिक्विड का जो प्रेशर होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा किसके, डेंसिटी के, मतलब रो के, और दूसरा जो है हाइट के भी क्या होता है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। तो लिक्विड का जो प्रेशर है दोस्तों याद रखिएगा वो डेंसिटी पर, मतलब लिक्विड का डेंसिटी क्या है उस पर डिपेंड करेगा, और किस पॉइंट पे आप प्रेशर निकाल रहे हैं, कितना उसका हाइट है, इस पे भी डिपेंड करेगा। तो एच हो जाएगा आपका डेप्थ, वो कितना हाइट पे है, ठीक है। तो लिक्विड का जो प्रेशर है वो हाइट पर और लिक्विड के डेंसिटी पे डिपेंड करता है, लिक्विड का डेंसिटी कितना है। तो प्रेशर बराबर फॉर्मूला क्या हो गया, रो जी एच, इसको याद रखिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपको बता चुके हैं प्रेशर एट एनी पॉइंट, किसी भी पॉइंट पर आप चाहते हैं प्रेशर निकालना लिक्विड में, तो वह जो होगा डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा किसके, डेंसिटी के और किसके, हाइट के, मतलब डेप्थ के। उसके बाद ध्यान रखिएगा जो लिक्विड का प्रेशर है उसको फ्लूइड प्रेशर भी बोलते हैं क्योंकि यह एक तरह का फ्लूइड है, और उसको स्टैटिक प्रेशर भी बोलते हैं क्योंकि यहाँ पे हम लोग उस लिक्विड का बात करेंगे जो रुका हुआ लिक्विड है, जो फ्लो कर रहा है, जो लिक्विड फ्लो करेगा उसके लिए कॉन्सेप्ट लागू नहीं होगा। तो यहाँ पे जो प्रेशर हम लोग निकाल रहे हैं वो ऐसे लिक्विड के लिए निकाल रहे हैं जो लिक्विड रुका हुआ है, मतलब उसको डिस्टर्ब नहीं करना, उसको मोशन में नहीं लाना है, मतलब वो स्टैटिक होना चाहिए, इसीलिए इसको हम लोग स्टैटिक प्रेशर भी बोलते हैं। दूसरा इसको हाइड्रोलिक प्रेशर भी बोला जाता है, आगे आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इस पॉइंट पे देखिए अलग प्रेशर है, इस पॉइंट पे देखिए अलग प्रेशर है, और इस पॉइंट पे देखिए अलग प्रेशर है, क्योंकि सबका हाइट अलग अलग है।
यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे सबका हाइट अलग अलग है। तो जहाँ पे हाइट ज़्यादा होगा वहाँ पे प्रेशर क्या होगा, अधिक होगा। मतलब हाइट का मतलब आपको डेप्थ वाला हाइट लेना है, कौन वाला, डेप्थ वाला, मतलब जितना गहराई में रहेगा। सी देखिए, ये वाला पॉइंट जो है आपका सी है, ये आपका बी है और ये आपका ए है। तो सी सबसे ज़्यादा गहरा है, ऊपर से आपको हाइट लेना है, नीचे से हाइट नहीं लेना है, ऊपर से आपको हाइट लेना है। तो ये वाला हाइट क्या है, ज़्यादा है, मतलब ये गहराई ज़्यादा है, जितना ज़्यादा गहरा होगा पॉइंट वहाँ पे प्रेशर जो होगा उतना ही अधिक होगा। तो यहाँ पे देखिए सी पॉइंट सबसे गहरा है, इसीलिए यहाँ पे ज़्यादा प्रेशर होगा और यहाँ पे पानी तेज़ी से निकलेगा, मतलब दूर तक जाएगा। बी पे देखिए थोड़ा कम प्रेशर है, मतलब थोड़ा कम हाइट है, तो यहाँ पे जो प्रेशर होगा कम होगा और इसका देखिए जो पानी गिरेगा थोड़ा सा कम गिरेगा, मतलब नज़दीक गिरेगा, क्योंकि वहाँ पे प्रेशर कम है। ऊपर वाला पॉइंट देखिए ए पर, ए का हाइट जो है बहुत ही कम है, मतलब ए का गहराई बहुत ही कम है, तो यहाँ पे प्रेशर और कम होगा और जो पानी जो गिरेगा उसका जो धार होगा वो बहुत कम होगा। तो याद रखिएगा तीनों पॉइंट, जितना ज़्यादा गहरा होगा पॉइंट वहाँ पे प्रेशर अधिक होगा और उसका जो पानी का धार होगा, उस लिक्विड का जो धार होगा, अगर वो फ्लो कर रहा है तो उसका क्या होगा, अधिक होगा। तो यहाँ पे सबसे अधिक जो धार है, ठीक है, वो किसका है, सी का, उसके बाद बी का और उसके बाद ए का, क्योंकि सी जो है सबसे गहरा है। तो जो जितना गहरा रहेगा वहाँ पे प्रेशर जो होगा उतना ही अधिक होगा, क्योंकि लिक्विड का जो प्रेशर होता है, याद रखिएगा दोस्तों, वह गहराई पर डिपेंड करेगा, क्योंकि नीचे जितना गहरा होगा भाई, इस पॉइंट पर देखिए, इस लिक्विड यहाँ पे अगर कोनो लिक्विड है तो उसके ऊपर पूरा प्रेशर है, पूरा लिक्विड का प्रेशर है, इसलिए जितना गहरा होगा उसके ऊपर पूरा लिक्विड का प्रेशर होगा, इसलिए उसका प्रेशर क्या होगा, ज़्यादा होगा, क्योंकि सारे को सारा जो लिक्विड है उसके नीचे है, जितना नीचे रहेगा उसके ऊपर उतना ज़्यादा क्या लगेगा, प्रेशर लगेगा। अब हम लोग बात करेंगे प्रेशर को मापते कैसे हैं। तो देखिए लिक्विड प्रेशर को हम लोग मापते हैं मैनोमीटर से। जैसे हम लोग गैसियस प्रेशर को मापते थे बैरोमीटर से, उसी तरह लिक्विड प्रेशर को हम लोग मापते हैं मैनोमीटर से। दूसरा याद रखिएगा, किसी भी पॉइंट पर अगर हम बात कर रहे हैं, जैसे इस पॉइंट पर अगर हम बात करेंगे तो सभी डायरेक्शन में जो इस पर प्रेशर लगेगा वो क्या लगेगा, सेम लगेगा। अगर इधर से दो, दो एटीएम प्रेशर लग रहा है तो इधर भी दो एटीएम लगेगा, इधर भी दो लगेगा, मतलब किसी पॉइंट पे सारे डायरेक्शन में प्रेशर जो लगता है वो क्या लगता है, सेम लगता है। उसके बाद याद रखिएगा सबसे मोस्ट इंपोर्टेंट, जो अगर एक ही लेवल पे, एक ही हॉरिजॉन्टल लेवल पे अगर आप अलग अलग पॉइंट में प्रेशर देखते हैं तो सभी में क्या होगा, सेम होगा। जैसे उसका एग्जांपल आपको हम बताते हैं, जैसे यहाँ पे देखिए ई पॉइंट हो, ई पॉइंट हो या ये ए बी और सी, ये तीनों जो है एक ही लेवल में है, मतलब एक ही हाइट पर है। तो सेम हाइट पे अगर अलग अलग पॉइंट में प्रेशर देखेगा तो सभी का प्रेशर क्या होगा, सेम होगा। और इस कारण अगर इसमें होल भी करते हैं, जो लिक्विड गिरेगा उसका जो धार होगा, उसका जो धार होगा, उसका जो दूरी तय करेगा वो क्या होगा, सेम होगा। लेकिन जैसे ही हाइट को अलग रखिएगा, गहराई को अलग अलग रखिएगा, तो पानी का जो धार होगा, जो फ्लो करेगा, उसका धार में डिफरेंस रहेगा। जो नीचे होगा उसका धार दूर तक जाएगा, जो ऊपर होगा उसका धार नज़दीक रहेगा, उससे कम रहेगा। लेकिन एक ही लेवल में आप होल करते हैं, सपोज यहाँ पे आप होल किए हैं और यहाँ पे किए और यहाँ पे किए हैं, तो तीनों का जो धार होगा पानी का वो क्या होगा, सेम दूरी तय करेगा।
लेकिन यहाँ पे देखिए अलग अलग आप हाइट पे धार बनाए, मतलब होल किए हैं, तो उसका धार जो होगा, जो सबसे नीचे होगा वो सबसे दूर तक जाएगा और जो सबसे ऊपर होगा उसका धार जो होगा सबसे कम जाएगा, उतना प्रेशर होगा ही नहीं, ठीक है। तो अगर हम सेम लेवल पे बात करेंगे तो वहाँ पे जो भी पॉइंट्स लीजिए सबका जो प्रेशर होगा क्या होगा, सेम होगा। और हाइट के रेस्पेक्ट में बात करेंगे तो जितना जो गहरा होगा, ये हाइट आपको गहराई वाला लेना है, मतलब जितना नीचे जाएगा उस पर प्रेशर उतना ही अधिक होगा। अगला पॉइंट याद रखिएगा, फ्लूइड प्रेशर जो है, मतलब लिक्विड का जो प्रेशर है वो उसको मतलब है केवल डेंसिटी से और किससे, डेप्थ से, डेप्थ मतलब हाइट। तो लिक्विड का जो प्रेशर है उसको मतलब है जो लिक्विड का डेंसिटी क्या है और लिक्विड में जो हम प्रेशर निकाल रहे हैं किस हाइट पे निकालना है, किस डेप्थ पे निकालना है, उससे मतलब है। उसको वॉल्यूम से कोई मतलब नहीं है, याद रखिएगा। उसको मास से कोई मतलब नहीं है, लिक्विड का मास क्या है, लिक्विड का वॉल्यूम क्या है, लिक्विड का सरफेस एरिया क्या है, मतलब बर्तन बड़ा है कि छोटा है, उसे कोई मतलब नहीं है। और कंटेनर का आकार कैसा है उससे कोई मतलब नहीं है। लिक्विड सब जगह, मतलब लिक्विड का जो प्रेशर होगा वो सिर्फ डिपेंड करेगा डेंसिटी और डेप्थ पर, मतलब हाइट पर, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे अलग अलग प्रेशर है क्योंकि अलग अलग हाइट है। यहाँ पे सभी जगह प्रेशर क्या होगा, ए बी और सी तीनों पॉइंट पे क्या होगा, सेम होगा। लेकिन यहाँ पे तीनों जगह क्या होगा, प्रेशर अलग अलग होगा। जितना गहरा होगा वहाँ पे उतना ही ज़्यादा प्रेशर होगा और वहाँ पे पानी जो होगा हाई प्रेशर के साथ, मतलब ज़्यादा धारा के साथ आगे निकलेगा। अब एक क्वेश्चन आपके लिए कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, ए है, बी है, सी है और डी है, सभी में पानी है, सभी का हाइट क्या है, सेम है। तो बताना है ए में ज़्यादा प्रेशर होगा कि बी में, कि सी में, कि डी में, ठीक है। ए बी सी डी में किसमें ज़्यादा प्रेशर होगा और किसमें कम प्रेशर होगा वो आपको बताना है। अब हम लोग सीखेंगे पास्कल लॉ के बारे में, Pascal law of pressure of liquid. Liquid से रिलेटेड जो प्रेशर है उसके लिए पास्कल ने एक नियम दिया था। ये नियम बहुत ज़्यादा इसका एप्लीकेशन है और इसी नियम के आधार पर पास्कल लॉ का जो ये नियम है लिक्विड के लिए, लिक्विड प्रेशर के लिए, इसी नियम के वजह से दोस्तों जेसीबी भी काम करता है और हाइड्रोलिक जो लिफ्ट होता है या जैक जो हम लोग इस्तेमाल करते हैं या ब्रेक्स जो होता है, सब पास्कल नियम पर ही काम करता है। तो कैसे काम करता है उसको हम लोग देख लेते हैं। तो देखिए, ये कहता है अगर कोई बर्तन क्लोज्ड है, अगर कोई बर्तन क्या है, क्लोज्ड है और उस पर आप एक्सटर्नल प्रेशर लगा रहे हैं तो वह एक्सटर्नल प्रेशर जो होगा सभी पर समान लगेगा। मतलब मान लीजिए यह आपका लिक्विड है और लिक्विड को हम क्लोज कर दिए हैं, ठीक है, क्या कर दिए हैं, क्लोज कर दिए हैं। अब इस पे क्या करें, एक प्रेशर लगा रहे हैं। मान लीजिए इधर आप 100 एटीएम प्रेशर लगाए एक तरफ, तो ये 100 एटीएम अगर आप प्रेशर लगा रहे हैं तो यह लिक्विड क्या करेगा, सभी सरफेस पे 100 एटीएम प्रेशर लगाएगा। सब जगह प्रेशर क्या होगा, सेम लगेगा, इस डायरेक्शन में, इस डायरेक्शन में, इस डायरेक्शन। आप यहाँ पे अगर 100 एटीएम प्रेशर लगाए हैं तो लिक्विड क्या करेगा, सभी जगह 100 एटीएम प्रेशर लगाएगा। सभी पॉइंट्स पे जो प्रेशर होगा क्या होगा, सेम होगा। इसी को बोलते हैं हम लोग पास्कल लॉ, ठीक है। तो किसी क्लोज्ड बर्तन में अगर आप किसी भी पॉइंट पर अगर आप प्रेशर लगाते हैं तो सभी दिशाओं में प्रेशर क्या होगा, सेम होगा। तो यहाँ पे अगर आप 100 एटीएम प्रेशर लगाएं तो सभी जगह क्या लगेगा, 100 एटीएम प्रेशर लगेगा। अब इससे फायदा क्या होता है, देखिए इससे फायदा क्या होता है, हम लोग जानते हैं प्रेशर बराबर क्या होता है, फोर्स अपॉन एरिया।
ठीक है, इससे क्या होता है, हम लोग कम फोर्स लगा के ज़्यादा फोर्स पा सकते हैं। इधर जो फोर्स अप्लाई कर रहे हैं उससे ज़्यादा फोर्स आपको यहाँ पे मिलेगा। यहाँ पे मान लीजिए आप 10 फोर्स लगाते हैं तो यहाँ पे आपको 100 फोर्स मिल जाएगा। और इससे क्या होता है, काम हमारा आसान हो जाता है। 10 न्यूटन का फोर्स लगाया और 100 न्यूटन हमको मिल गया। किस नियम से? पास्कल के नियम से। कैसे मिला देखिए आपको हम बताते हैं। प्रेशर कितना लगा है? 100। आप 100 प्रेशर लगा है। अब मान लीजिए इधर का जो एरिया है वह है 5 मीटर स्क्वायर और इधर का एरिया है मान लीजिए 10 मीटर स्क्वायर। इधर भी प्रेशर क्या होगा? सेम होगा। और फोर्स निकाल लेते हैं तो फोर्स बराबर क्या होगा? प्रेशर इंटू एरिया। तो प्रेशर इंटू एरिया, प्रेशर कितना लगा है? 100 गुना इधर फोर्स कितना आपका हो गया? 5। इधर फोर्स लगाया 500 न्यूटन। इधर का फोर्स देखिए प्रेशर इंटू एरिया का, दोनों तरफ प्रेशर सेम रहेगा, लेकिन यहाँ पे एरिया क्या है? ज़्यादा है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? फोर्स बराबर प्रेशर इंटू एरिया। तो यहाँ पे प्रेशर कितना है? 100, प्रेशर तो सेम रहेगा, और एरिया कितना है? 10। तो यहाँ पे आपको फोर्स कितना मिला? 1000 न्यूटन। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे फोर्स आप लगाए हैं मात्र 500 न्यूटन और यहाँ पे आपका दुगुना फोर्स हो गया 1000 न्यूटन। तो इधर आप फोर्स अप्लाई किए हैं, मतलब इनपुट दिए हैं 500 न्यूटन और इधर आपको फोर्स मिला 1000 न्यूटन, मतलब फोर्स आपका दुगुना हो गया। तो ये जो फोर्स दुगुना हुआ है किस नियम से? पास्कल के नियम से। ठीक है, तो पास्कल का नियम सिंपल है, याद रखिएगा। अगर आप किसी भी क्लोज्ड बर्तन में एक तरफ प्रेशर लगाते हैं तो प्रेशर सभी जगह बराबर लगेगा। ठीक है, और इसके वजह से फ़ायदा क्या मिलता है? फ़ायदा यह मिलता है जब फोर्स को हम लोग बढ़ा सकते हैं। फोर्स अगर 10 न्यूटन लगा रहे हैं तो आप उधर फोर्स क्या कर सकते हैं? 20 न्यूटन, 30 न्यूटन कर सकते हैं। और इसी वजह से देखिए किसी भी गाड़ी को उठाना पड़ता है तो वहाँ पे हम लोग इस नियम का इस्तेमाल करते हैं और हाइड्रोलिक जैक की वजह से आप उसको उठा पाते हैं, क्योंकि यहाँ पे फोर्स लगाए कम और यहाँ पे फोर्स ज़्यादा हुआ और ये गाड़ी क्या होगा? उठ जाएगा। तो कम मेहनत में आपको अधिक फोर्स मिल जाएगा, अधिक रिजल्टेंट मिल जाता है। ठीक है, तो दोस्तों इस नियम से हम लोग आसानी से कम फोर्स देके अधिक फोर्स, अधिक फोर्स प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों आशा करते हैं यह वीडियो आपको काफ़ी अच्छा लगा होगा और वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में। जय हिंद दोस्तों।